दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देश नीति पर। राजस्थान से जो सबसे बड़ी खबर आ रही है वो है जिस वसुंधरा राजे के खिलाफ kirodi lal meena को narendra modi ने उतारा था, जिस kirodi lal meena को लेकर के राजस्थान की राजनीति को एक नया मोड़ देने की कोशिश narendra modi और शाह कर रहे थे विधानसभा चुनाव के दौरान, खास करके vasundhararaje को एलिमिनेट करने के लिए, उस kirodi lal meena ने मंत्री पद से राजस्थान में इस्तीफा दे दिया है। इस बड़ी खबर ने हलचल तेज कर दी है, सियासत को गर्मा दिया है और सबसे बड़ी खबर यह है कि आखिर राजस्थान में जो बगावत की सुर सुनाई दे रही है, जो बगावत की गूंज सुनाई दे रही है, क्या वो narendra modi और शाह को बुरी तरह से फंसा सकता है? इस पर विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अजय शुक्ला जी जुड़ रहे हैं। तो अजय शुक्ला जी, स्वागत है आपका सर देशनीति के मंच पर हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी नमस्कार।
इस बार मोदी 3.0 जो बनी है वो देख रहे हैं हम, जेडीयू, टीडीपी, ऐसे जो उनके घटक दल हैं उनके सहारे पर बनी है सरकार। यूपी, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जहां भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव में अच्छा खासा प्रदर्शन किया था, उत्तर प्रदेश में तो नहीं, लेकिन दोनों जगह पर डबल इंजन की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। लेकिन लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश और राजस्थान में मुंह के बल बीजेपी गिर गई और अचानक kirodi lal meena, जो कि माना जा रहा था कि बीजेपी से नाराज चल रहे हैं, उनका अचानक से इस्तीफा, मंत्री पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसे आप किस तरह से देख रहे हैं या इसके पीछे की राजनीति क्या हो सकती है?
देखिए, इसके पीछे की राजनीति नहीं, वहां पर जो स्थिति है, राजस्थान की यदि राजनीति को देखेंगे तो शायद kirodi lal meena को और जो मीणा समुदाय है या दलित समुदाय है उसको भारतीय जनता पार्टी ने ही सदैव वहां अपमानित किया और सब कुछ किया है। अब यह बात जनता के बीच बिल्कुल खुल के चर्चा में हो रही है और बार-बार हो रहा है कि जब संविधान बचाने की बात थी, जब दूसरी और बात थी, इन सारी बात को लेकर के जब चर्चा हो रही थी तो kirodi lal meena बीजेपी के साथ खड़े थे। यह उनके समाज में बहुत ज्यादा है, इसलिए उनके लिए समस्या हो गई है, वो अपने समाज में कैसे मुंह दिखाए। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के लोग उस समाज के ऊपर अत्याचार लगातार कर रहे हैं। इतनी घटनाएं हुई हैं कि उन घटनाओं का राजस्थान में जिक्र करना मुश्किल है। अभी हाल के दिनों में एक बच्ची के साथ जिस तरह की घटना हुई, kirodi lal meena कब तक अपने समाज के साथ होते इस अत्याचार पर मौन रहेंगे, यह बात उनका समाज बार-बार पूछ रहा था। लोकसभा चुनाव निश्चित रूप से उनके लिए प्रतिष्ठा का सवाल भी था और उनकी अस्मिता का भी सवाल। उन्होंने प्रधानमंत्री से वायदा किया था कि आप कन्हैया लाल मीणा को टिकट दो, वो जिता के लाऊँगा। अब आप तो वायदा करके आए थे और क्षेत्र में उन्होंने सभा में कहा था, यदि मैं इन्हें जिता नहीं सका रिकॉर्ड अंतर से तो मैं इस्तीफा दे दूँगा। उन्होंने तो कहा था मैं राजनीति ही छोड़ दूँगा। राजनीति तो उन्होंने नहीं छोड़ी है, इस्तीफा देने की बात उन्होंने मानी है कि उन्होंने किया है, लेकिन यह जरूर है कि उन्हें छोड़ देना चाहिए। अब क्योंकि जो बात आपने कही और उसके बाद में जो हालात है, उन हालात से यह बात बिल्कुल स्पष्ट है कि वहाँ की जनता ने आपको नकारा है। इसका आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी की संस्थापक सदस्यों में से एक रही जसकरण कौर, सॉरी जसकरण मीणा, वो जो है 2019 में सांसद चुनी गई थी। पहले वो दो हजार, सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 तक सांसद रही थी, केंद्रीय मंत्री भी रही, उसके बावजूद उन्हें हाशिए पर डाल दिया गया। जब टिकट 2019 में दिया गया, वो जीती, 75,000 वोट से जीती थी। और इस बार जब कन्हैया लाल मीणा को टिकट दिया गया भाजपा द्वारा और उनका टिकट काट दिया गया और दावा किया गया कि उन्हें रिकॉर्ड मतों से जिता करके लाएँगे किरोड़ी लाल, तो वो तो नहीं कर सके। उल्टा कांग्रेस के मुरारी लाल मीणा, जिनकी पत्नी को 2019 में हराया था उन्होंने जसकरण मीणा ने, तो उन्होंने जब हराया था तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि हम इसको भुगतान करेंगे। और स्थिति यह है, इस बार उन्होंने करीब साढ़े तीन लाख वोट से जो है, सॉरी ढाई लाख वोट से हराया है। तो ढाई लाख वोट से यदि हरा रहे हैं तो मायने रखता है, शायद दो लाख अड़तीस हजार के आसपास का वोट है। तो आप यह समझिए कि पचहत्तर हजार से हारी थी उनकी पत्नी, इतने से जिता रहे हैं तो ये छोटी जीत नहीं होती। बहुत सारे ऐसे प्रत्याशी हैं, छत्तीसगढ़ में आप देखिए कांग्रेस का एक प्रत्याशी 48 वोट से हराया गया। इसी तरीके से उत्तर प्रदेश में कई सीटें हैं, देश की तमाम ऐसी सीटें हैं जहाँ बीजेपी जीती है, जहाँ जीत का अंतर 2000-3000 के अंदर है।
तो ऐसी स्थिति में यदि आप देखें तो यह बड़ी जीत के तौर पे इसे देखा जाए। और इतनी बड़ी जीत खुद प्रधानमंत्री डेढ़ लाख वोट से जीते हैं, तो यह निश्चित रूप से हार थी। और एक बड़ी हार इसमें प्रधानमंत्री की भी। प्रधानमंत्री ने वहां रोड शो किया, वहां रैली करी, सब कुछ करने के बाद में पूरी ताकत खुद प्रधानमंत्री ने लगाई थी और उसके बाद हरा दिया गया। इससे आप समझिए जनता ने नकारा है। और यह वह धरती है जो यदि कहें हिंदू मैथोलॉजी के मुताबिक तो धर्म की धरती है। और वहां पर मेहंदीपुर बालाजी जो पूरे दुनिया में इस बात के लिए जाने जाते हैं कि तमाम तरह के लोगों को यदि शिकार होते हैं तो वहां जाते हैं तो मुक्ति मिलती है। क्योंकि मैं जिन दिनों हिंदुस्तान अखबार का संपादक हुआ करता था उस वक्त में आ, मैं खुद एक बार वहां गया था और आ, कोई मित्र थे तो वो लेके गए थे, तो उनके साथ गया था, तो मुझे पता है उस क्षेत्र का क्या है। तो आज उस क्षेत्र ने नकारा है, जो बीजेपी को सपोर्ट करता था वह क्षेत्र आज बीजेपी को नकार रहा है। यह इस बात का संदेश है कि उसने उन्हें अस्वीकारा है। इसलिए kirodi lal meena की स्थिति बहुत खराब थी। क्षेत्र में लोग पूछ रहे थे आप कब दोगे इस्तीफा, कब छोड़ोगे राजनीति, जवाब नहीं था। वहां दूसरी तरफ दूसरी तरफ दूसरी तरफ भाजपा के लोग हमला कर रहे थे, वो नीचा दिखा रहे थे।
तो कहीं सर इससे तो इतना तो साफ होता है जी,
तो जब वो नीचा दिखा रहे हो तो फिर और क्या बचेगा। जी,
यानी पूरी तरीके से kirodi lal meena जैसे दिग्गज नेता का आला कमान से नाराजगी या शायद बातचीत करने की कोशिश में ना सफलता पाना, ये भी एक तो बड़ी वजह हो सकती है। क्योंकि आज हम देख रहे हैं बीजेपी में ये तो बगावत का दौर शुरू है, अब पता नहीं ये कहां तक पहुंचेगा, क्योंकि इस पर बैसाखियों के सहारे पर सरकार है।
मैं यही कह रहा हूं, प्रधानमंत्री की यह हिम्मत नहीं हुई कि भारतीय जनता पार्टी के संसदीय दल की बैठक बुला करके खुद को भाजपा के नेता जो है संसदीय दल के नेता के तौर पे चुनवा लेते। उनकी स्थिति यह हो गई कि उन्होंने एनडीए की मीटिंग बुलाई जिससे भाजपा के लोगों का विरोध ना आए। आज स्थिति यह है कि भारतीय जनता पार्टी के तमाम लोग कहते हैं कि जबरदस्ती कुर्सी पर बैठा व्यक्ति है। तो इससे आप समझ सकते हैं आज यह स्थिति है, मजबूरी है लोगों की। यह चीज दिख गई सदन में। जब राहुल गांधी सदन को संबोधित कर रहे थे उस वक्त याद करिए, जब राहुल गांधी ने कहा कि इनकी पार्टी में भी लोग डरते हैं और वो नहीं कर पाते हैं, तो पूरी पार्टी के लोग मुस्कुरा रहे थे। हर व्यक्ति की एक प्रकार से चेहरे से दिख रहा था कि उनकी हामी है इस बात के लिए कि हाँ, आज उनकी पार्टी में लोकतंत्र खत्म है और इस तरह के हालात।
क्या ये भी हम देख रहे हैं कि पहले जब narendra modi एंट्री लेते थे सदन में तो मोदी के जयकारे लगते थे, अब वो जयकारा कहीं ना कहीं बंद हो गया। अगर narendra modi पर विपक्षी सांसद हमला बोलते थे तो हर कोई जो है मोदी जी के डिफेंस में खड़े हो जाते थे, लेकिन आज मोदी जी के सांसद ही शायद narendra modi के पीछे खड़े नजर नहीं आ रहे। इन 240 में से क्या आपके पास ऐसी खबरें हैं कि कुछ सांसद होंगे जो नहीं चाहते थे कि narendra modi तीसरी बार के लिए प्रधानमंत्री बने, और ये बगावत का दौर अब शुरू है?
आते हुए बताएं, कहा जाता है प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, तो प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। जब राहुल गांधी सदन के अंदर narendra modi पर हमला बोल रहे थे, उस वक्त देखिए कुछ चुनिंदा मिनिस्टर्स, चुनिंदा सांसद ही खड़े हो रहे थे, शोर मचा रहे थे, से सब खामोश बैठे बिल्कुल तमाशा देख रहे थे। पूरे सदन में पूर्ण उपस्थिति थी, उसके बाद यह हालत थी। क्यों थी? क्योंकि बहुत सारे लोग अनमने से हैं, आज मजबूरी है उनकी, वो नहीं जा सकते हैं कहीं, और उनके पास में आज विकल्प नहीं है। जिस दिन विकल्प मिल गया, जिस दिन ये दो बैसाखियां जो लगी हुई हैं वो इधर उधर हुई, तो उन्हीं के पार्टी में जो सांसद हैं तमाम सारे, वो लोग विरोध कर देंगे और वो लोग आवाज बुलंद करने लगेंगे और वो बताने लगेंगे क्या हालात। आज स्थिति ये है, पार्टी के मूल संगठन में तमाम सारी समस्याएं, तमाम लोग आज इसको लेकर के दुख व्यक्त करते हैं कि ऐसा हमारा प्रधानमंत्री है जो हमारी आवाज भी नहीं सुनता है। अरे नीट का जो पेपर लीक हुआ उसमें भाजपा के भी तमाम सारे नेताओं और उनके परिवार से भी जुड़े हुए लोग हैं, वो भी नाराज हैं उनसे, वो अपने दर्द को बयां नहीं कर पा रहे हैं। आज यह हालत है कि दर्द छिपाए बैठे हैं, और हालत यह है कि तमाम सारी ऐसी घटनाएं हो रही हैं जिनको लेकर उन्हें क्षेत्र में घेरा जा रहा है, लेकिन नहीं बोल पा रहे। आप देखिए, हाथरस में एक घटना होती है, इतनी दर्दनाक घटना होती है, वहां से एमएलए बीजेपी का, वहां का नगर परिषद बीजेपी का, वहां का सांसद बीजेपी का, सब कुछ तो बीजेपी को दिया, और नतीजा क्या है? बीजेपी सरकार में वहां पर उनके लिए कुछ इंतजाम तक नहीं है। हालात ये हैं, न एम्बुलेंस है, ना गाड़ियां हैं, ना कुछ है, किसी तरह की स्थिति नहीं। और जब कार्रवाई करने की बात आई तो चंद सेवादारों को पकड़ के कार्रवाई की जा रही है, जो ओरिजिनल कल्प्रिट है उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। जो खुद को ब्रह्मांड का मालिक बता के इस तरह के ढोंग चला रहा था, उस पर कोई कार्रवाई नहीं। यह बताता है कि यह तुष्टीकरण की राजनीति करते हैं। तो तुष्टीकरण की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती है क्योंकि उनके वोटर हैं, उनके लोग, लेकिन उनको ही मर जाने के लिए छोड़ दिया जाता है। यह स्थिति है इनकी, अपने स्वार्थ के लिए उनका इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए कार्रवाई नहीं हो रही कि अपने वोटर तक को मरने दिया जा रहा है। यह है इनका। तो इसी तरह से kirodi lal meena के साथ है कि आज जब उन्हें जरूरत थी संबल की, उनकी बात सुनने की, तो न कोई उनकी बात सुनने को तैयार है, न हाईकमान मिलने को तैयार है, न कुछ है। तो बताइए आप, क्योंकि अभी न वहां विधानसभा चुनाव है न लोकसभा चुनाव है, तो अभी जाइए पड़े रहिए। और भरतपुर से वैसे भी वहीं से ही मुख्यमंत्री हो गए हैं, तो ऐसी स्थिति में उन्हें लगता है कि, और मुख्यमंत्री के सामने ही कहा था किरोड़ी लाल कि मैं राजनीति छोड़ दूंगा, उस कॉलेज में कहा था, पूरी सभा हो रही थी जहां। तो इससे समझ में आता है कि सारे कार्ड खेल लिए, सिंपैथी का कार्ड भी खेल लिया, बावजूद इसके काम नहीं बना, इसलिए यह स्थिति है।
सर, आखिरी सवाल मैं ये पूछूंगी आपसे, क्या अभी जो हम देखते थे कि कांग्रेस के लिए या बाकी विपक्षी दलों के लिए कहा जाता था कि इस राज्य में वो इस्तीफा दे रहे हैं, उस राज्य में ये इस्तीफा दे रहे हैं, आला कमान राहुल गांधी, सोनिया गांधी इस पर दिलचस्पी नहीं लेते, क्या अब narendra modi के लिए क्या बीजेपी का वो दौर शुरू हो गया है? क्या narendra modi के लिए हर एक दिन जो है कुछ ना कुछ अग्नि परीक्षा उनको देना पड़ेगा, चाहे राज्य देखे, चाहे बड़े-बड़े राज्य, महाराष्ट्र है, यूपी है, राजस्थान है, या फिर अपने घटक दलों को देख लीजिए, वो भी लाल आंखें दिखा रहे होंगे।
देखिए अति एक चीज देखिए आप कि चुनाव हुआ है, चुनाव के बाद आप देखिए कि कांग्रेस से इस्तीफा देने वाले लोगों की संख्या बताइए आप मुझे, कोई नाम नहीं सुन रहे होंगे इस समय। उल्टा कांग्रेस में आ रहे हैं। कल ही एक राज्यसभा सदस्य बीआरएस के कांग्रेस में ज्वाइन कर रहे हैं, कर चुके। ऐसे ही कई राज्यों में जहां कांग्रेस बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं की, वहां भी उड़ीसा में ज्वाइन किए हैं, इसी तरीके से दूसरी और जगह ज्वाइन कर। लेकिन भारतीय जनता पार्टी में क्या हो, भारतीय जनता पार्टी में घबराहट है, विचलन है। एक तो वैसे भी narendra modi 75 साल के होने जा रहे हैं, और जब वो 75 साल के होने जा रहे हैं, उस स्थिति में भविष्य का विकल्प तो कोई युवा देखना पड़ेगा, कोई प्रौढ़ देखना पड़ेगा। उस स्तर पर वो किसी को तैयार नहीं होने देना चाहते हैं, वो कुर्सी से चिपके रहना चाहते हैं।
वो तो अभी कह रहे हैं कि अभी तो वो उन्नीस दो हजार सैंतालीस भी देखेंगे, विकसित भारत बनाएंगे। तो साहब उन्होंने तो संसद में कह दिया कि अभी और आप इतना इंतजार कीजिए। तो जब यह बात कहते हैं तो वो इसी के साथ अपनी पार्टी में भी संदेश दे देते हैं कि दूसरे के लिए कोई जगह नहीं। जो लोग अभी थोड़ा बहुत चांस देख रहे थे वो भी खत्म है, उनको यह कह के किनारे कर दिया जाएगा पचहत्तर हो गया, और किसी को यह कहा जाएगा ऐसे हो गया। तो इस तरह से आप यह मान के चलिए कि narendra modi ने सेकेंड लीडरशिप इतनी रीढ़ विहीन रखी है कि उसे मजबूत होने ही मत दो। आज आप बताइए, जो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं भजनलाल, क्या इनका नाम इसके पहले सुना था? तो स्थिति यह है कि ऐसे कमजोर लोग लाओ जो सिर्फ हम पे कृतज्ञ रहे, इसके अलावा जाने नहीं कुछ, ना उनके लिए संगठन हो ना कुछ हो, भले वो आरएसएस से हो। आप देखिए मनोहर लाल खट्टर, कौन जानता था 2014 के पहले? मैंने जब एक चैनल की डिबेट में कहा था कि ये होंगे मुख्यमंत्री, तो उस डिबेट पे खुद मुख्य मतलब उस समय उस डिबेट को आप सर्च करिएगा, इंडिया न्यूज की डिबेट थी, इंडिया न्यूज हरियाणा की, और राजीव रघुनंदन उसको कर रहे थे एंकर। मैं बताऊं कि उसमें मैंने खुद बैठे हुए थे मनोहर लाल, और मैंने कहा था ये होंगे मुख्यमंत्री। लोगों को आश्चर्य हो रहा था आप क्या कह रहे हैं। जब बन गए तो मैंने कहा हुए कि नहीं हुए, मैंने कारण था बताया था क्यों हुआ। तो उसी तरीके से आप बताइए, जिन्हें यादव जी को बनाया है, क्या उनकी हैसियत मुख्यमंत्री स्तर की थी? वो अराजक भी थे, भ्रष्टाचार के भी आरोप थे, सब कुछ था, लेकिन बनाया। उधर आप देखिए छत्तीसगढ़ में इसी तरीके से। तो जिन जिन राज्यों में देखिए, उत्तर प्रदेश छोड़ के कहीं कोई ऐसा नहीं है जो मोदी को थोड़ा सा अपने आप को उस तरह रखने की कोशिश करता हो, और वहां जहां रखने की कोशिश करता है वहां उसे खत्म कर देने की कोशिश करते हैं। तो narendra modi second leadership develop ही नहीं होने देना चाहते हैं, जिससे उनके आखिरी वक्त तक कोई चुनौती ना दे सके। वो चारों तरफ अपने सिपह सालार रखना चाहते हैं, संगठन में भी, सत्ता में भी। इस राजनीति के कारण बहुत सारे तमाम समुदायों के तमाम उसके नेता उसी तरह। इसके पहले आपने देखा था कभी राष्ट्रपति कोई कम कद के लोग होते हो, उपराष्ट्रपति कोई कम कद के लोग होते हो, स्पीकर इस तरह के होते हो, कभी नहीं देखा था। एक कदवार होते थे, आवाज होती थी, अपनी पार्टी के लोगों को, अपने नेताओं को डांट देते थे। आज स्थिति है अपने नेताओं के आगे तो अरे, और उनको हट जा, उनके लिए राष्ट्रपति आसन पर बैठकर सभापति की हैसियत से, और क्या कहता है कि ये मेरे लिए सौभाग्य का विषय है कि आप दूसरी बार यहां वो भाषण। अब आप सोचिए, इस तरह का राष्ट्र उपराष्ट्रपति प्रोटोकॉल वाइज भी बड़ा होता है, संवैधानिक ढंग से भी बड़ा होता है, हर तरह से बड़ा होता है। वहां ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल कांप रहे हैं, यह दशा हो तो ये संवैधानिक लोकतंत्र हमें देखना था, ये हमारे लिए शर्म की बात। इस कारण से यह हालत हुई है और इस कारण से धीरे धीरे जनता नकार रही है। यदि तमाम सीटों का, जैसे मैंने बताया कि तीन हजार के नीचे की जो सीटें मैनेज हुई, और कोई भी आपका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर मित्र होगा तो आप उससे पूछिएगा जो रहा होगा। मेरा छोटा भाई खुद ऑब्जर्वर रहा एक चुनाव का, मैंने उससे बात की, उसने कहा मुझे बड़ा ईमानदार इसका, भाई भाई जी यदि चाहता है ना तो दो तीन हजार वोट का मैनेज हो जाता है, उसमें कोई इतना बड़ा वो रॉकेट साइंस नहीं लगानी होती है, थोड़ा सा बस हेल्प करनी, तो प्रशासन इतनी मदद कर देता है। इतने में तीन चार, मतलब आप ये मान के चलिए तीन चार हजार वोट का खेल हो जाता है। इसीलिए राहुल गांधी ने कहा था पूरी ताकत से वोट देना। देखिए जहां नहीं मिला, आप ऐसी देख लिए, ऐसी करीब अस्सी के आसपास की सीटें हैं जो इसी तरीके से हारी गई। नहीं तो शायद सच्चाई थी कि भारतीय जनता पार्टी कहां होती। जी
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और कुल मिलाकर के देखा जाए अभी जो परिस्थिति है उसमें बीजेपी या बीजेपी आला कमान खुद अपनी पार्टी द्वारा जो कहते थे कि मोदी जी के बिना परमिशन के एक पत्ता तक जिस बीजेपी में हिलता नहीं था, वही बीजेपी में फूट और narendra modi के खिलाफ बगावत की सूर जो है वो कहीं ना कहीं सुनाई दे रही है।
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर देशनीति के मंच पर आने के लिए।